आज की जो वीडियो है वो है बेस्ट मेरी स्किन केर पर जी हाँ आप बहुत सारे मुझे मेसेजिस भेज़रों इंस्टाग्राम पर और अब्विसली कमेंट भी कर रहे हो मेरे यूट्यूब पर फॉर माई स्किन केर तो मुझे लगा कि अब जल्दी से मुझे वीडियो शेयर कर देनी चाहिए तो मैंने जल्दी से ये सुबा सुबा अपने पीजेस में अपनी स्किन केर जब मैं शुरू कर रही थी तो मुझे लगा कि चलो फिल्म कर लेते और आपको मैं सब चीज बताती हूँ जो भी मैं अपनी स्किन और हैर केर में इंकॉर्परेट करती हूँ चीजे वो सब आप से शेयर करूँगी बहुत ही सिंपल सा स्किन केर है बट मैं एक चीज आपको बताऊंगी अच्छी स्किन का राज है रेगुलर रहना आप रेगुलर रही है चाहे आप टू स्किन केर क पहले सबसे पहले मैं करती हूँ आइस रोलिंग के बारे में अगर आपको नहीं बता है तो इस पर मैंने पूरी वीडियो बनाई है मैं आप आप वो देख सकते हैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूगी यह सबसे पहले सुबा उठते ही मैं यह चीज करती हू इसने लिटरली मेरी स्कीन बहुत ज़्यादा चेंज की है बहुत ही ज़्यादा मेरे पोर्स यहां फिर आप कह लीजे कि अगर स्कीन सैगी स्कीन है न वो भी इससे टाइट होती है यह बहुत 100% वर्क करता आप इसको ट्राइज जरूर कीजे तो मैं यह आइस रोलर यहां पर को बहुत ज़्यादा बढ़िया बनाने वाला है आपके चाहिए किसी भी तरह की सकीन है यह आपको बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्टS देगा तो सब से पहला जो मेरा काम होता है आइस रोलिंग का ही होता है यह मेरा हर दिन का काम है इसको मैं कभी स्किप नहीं करती आपको करके दिखा रही हूं पूरा यह करके दिखा रही हूं अगर आपको इसको स्किप कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं बट मुझे लगा कि मुझे फिल्म करना चाहिए आपको दिखाना चाहिए तो यह मेरा इतना होता है मेरी स्किन को आइस जो है टोटली सूट करती ह तो आप लोग यह जरूर ध्यान रखे कि आइस जो है आपकी स्किन को सूट करें ठीक है ना क्योंकि आइस भी काफी स्ट्रॉंग होती है आपकी स्किन के लिए तो आपको यह ध्यान रखना कि आपकी स्किन को आइस जो है वो सूट करें तो यह देखिए स्किन इससे बहुत ज तब में अपना फेस्वाश करती हूँ आपको एक चीज यहां पर ध्यान रखनी है बहुत इंपॉर्टन चीज है जब आप अपना हाइल राणिक ऐसे ड्यूज करें तो आपका फेस्वाश वो डैंप होना चाहिए सूखा नहीं होना चाहिए समझे ना ही गीला हो पुरी तरह से नहीं पूरी तरह से सूखा हो डैंप हो और तब अपनी हाइल राणिक ऐसे ड्यूज कीजिए यह लॉरियल पैरिस की मैं यह हाइल राणिक ऐसे ड्यूज कर रही हूँ यह थोड़ी सी मुझे ऐसा लगता है कि हयालू जल से थोड़ी सी जैदा मॉइस्टराइसिंग है व सूखने नहीं देती हूं मैं फिर अपनी जो मैंने मेन क्रीम है वो लगा तो मैं यहां पर आपको बता रही हूं कि यह में मेरे पास है डर्मा को की टू परसंट कोजिक ऐसीड और एक तरफ है लोटस यूथ आरेक्स की एंटी एजिंग डे क्रीम यह SPF के साथ है मैं आपको सबसे पहले तो बिल्कुल भी यह SPONSORED वीडियो नहीं है यह मेरी जैनुरन रिव्यू है डर्मा को की कोजिक ऐसीड मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स ने सज़ेस्ट की थी बहुत सारे लोग ने मुझे सज़ेस्ट किया था प्लीज कोजिक ऐसीड का रिव्यू कीजे तो मै अब मेरी करन्ट स्कीन केर देख रहे हो तो यू थार एक्स तो मैं अभी यूज करना शुरू कर रही है उससे पहले मैं डर्मा को की ही कोजिक ऐसीड यूज कर रही थी गाइस मैं जन्यूली आपको बता रही हूं बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी मुझे मतलब की मेरी विजिबल डिफरेंस दिखा है मेरी स्कीन ब्राइटर हो गई है ब्राइटर मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा कॉमपलेक्शन हो गया मेरी स्कीन का अब मैं यह नहीं कर रही हूं कि जो आपकी स्कीन पर जैसे डाकनेस है या हलकी सी आपकी यह डाक स्पॉट से इनको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तो मैं इसको छोड़ नहीं पा रही हूं अब क्यूंकि अब यह यूथ आरेक्स में ट्राय कर रही थी एंटी एजिंग है तो मैं अल्टरनेट डेस पेस को यूज कर रही हूं तो इफ यू हाव लाइक यह लोटस की यूथ आरेक्स में यूज करती हूं तो इसके बाद मैं अपनी संस्क्रीन लगाती हूं न्यूट्रोजीना की संस्क्रीन में यूज करती हूं तो इसकी यह देखिए इसका ठकन गुम गया मुझसे मुझे नहीं पता कहां पे है तो यह खतम होने वाली अल्मोस मेरी बॉटल और बहुत मैं इसक सिंग्मेंडेशन या डाक स्पॉट्स या ऐसे इशूज अना आपके फेस पे तो आप यह ट्राइ कर सकते हो कोजी कैसे मुझे तो बहुत ही जैता अच्छी लगी I just love it 100% जेनूइन है मैं आपको बता रही हूं कोई मेरा कंपनी से कुछ लेना देना नहीं है यह मेरा परसनल अच्छा लगा लेती हूं बहुत मॉस्टराइजिंग अपके लिप्स को पिंक कर देता है बहुत ही अच्छा इफेक्ट देता है यह मेरा एक बेसिक सा स्किन के रहा है आपको अच्छा लगा होगा और फिर अपना आप अपनी लाइक यूनो संस्क्रीन अच्छे से लगा अगर आपको बाहर जाना मैं नूच्रोजीना की संस्क्रीन यूज करते हूं मैं ये यह आपको संस्क्रीन के भी लिंक्स दे दूंगे अगर आपकी और ये र्यूब्राइज की न उसके लिए इस ये मेरा स्किन केर बहुत हल्का सा मैं आपको अपको कुछ टिप्स देते मैं उस जो में उस करती हु चीज़े अबे छीड पे अ क्चिन के लिए इत्ची पाक बाती हो यह मुझे बहुत से लाइकar करता है मुझे अच्छालगता है तो यह सीन पैचीसली को को पील-उफ नीच होटा जल्दी बड़े एक्ने तो आप यह वाला जरूर यूज करके देखिए बहुत जदा इफेक्टिव है इसको मैं बेसिकली अमनी नोस पे यूज करती हूं ब्लैक हैट्स के लिए मेरे एक्ने इतने नहीं होता है बर ब्लैक हैट्स होते हैं नाक पे तो इसको क्लीन करने के अच्छे लगे मुझे तो इसलिए आप लोग के साथ करें तो फाइनल आपके साथ मैं एक चीज शेयर करें जो आपको बहुत ज़्यादा है करने वाला है इस डिस एपल साइड़ विनेगर एपल साइड़ विनेगर का टूनर यूज कीजे बना के मैं पूरी वीडियो बना तो मुझे कोई मतलब इंस्टाग्राम पे उसके मेसेजी आए थे माई गॉड मैं सबको नहीं टाइप कर पा रही हूं उसका असर तो मैं आपको विजाते हूं कि मैं हेना यूज करते हैं अब देख सकते मेरी जो हेर लाइन है थोड़ी सी ग्रे हैर से मेरे हेर लाइन में अ मास्क और यह आपके बालों को थिक और हैवी भी बनाएगा तो इसमें भी एसीवी है आप जरूर वो एसीवी की वीडियो देखेगा मैं बनाओंगी और आपको बहुत हैल्प मेलेगी तो या दिस वोज वीडियो आई होप आपको अच्छी लगी हो लिंक जो है सारे डिस्